कुरोना काल के अंदर बिजली की समस्या नहीं है, कोल इंडिया इतनी बड़ी कंपनी है, लेकिन देश के जो मुद्धे हैं, उन मुद्धों को छोड़ कर जिस तरीके से मुद्धू से भठकाया जा रहा है लोगों, कभी कोईले की समस्या, कभी अजाल की समस्या, कभी तो मुद्दो की बात मत कीजिए गोबर से कोहिनूर के इरे निकाल लिए नाली से गैस पैदा कीजिए और इस तरह की तमाम चीजें उसको पर बात कीजिया चैनल भी चलेगा आप तो मुझे अच्छी तरीके से याद है कि नेशनल चैनल के उपर बैठ के भार्किये जन्ता पार्टी के परवक्ता थे संभीत पात्रह उन्होंने कहा कि गाय का एक किलो गोबर कोहिनूर हीरे से ज्यादा प्रिंटी है यह सुप्रीम कोट की गाई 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 उसमें क्या करें इसका लिए घूपर से शुरू करते हैं इसलिए मैं कह रहा हूं कि उसकी बात कीजिया आप चैनल बेसे खुब चलेगा है आप यह आप यह मानते हैं कि देश के अंदर जो आज यह नफरत का माहौल है इसको फैलाने में सबसे जयादा चैनल वालों का हाथ है बिल्कुल जा सारा से उसमें काम कर रहे हैं जो नरेटिफ चाहती है सरकार वो बनाती है वो चलाती है अब दो पर बाते नहीं होती है इसलिए कि आ जा रहा है सब जस्तरीछी के अभी जो मुद्धा बनाया जा लाउड स्पीकर का और एक धरम विशेश के लोगों को टार्गेट किया जा जा था अधान से प्रॉब्लम है कि और रात भर आप बजाएं तो पीसी को प्रॉब्लम को चले चुनावी रैडियो पे टीजे बचते हैं बारात सर्गों पे निकलती है उस पर टीजे ऐसा बचता ह कि अधर हाट का फेशन मांज गुजर जाया तो अटैक हो जाया उस पर उस पर किसी को कोई आपती नहीं है एक मिनट की अधाम से सबको प्रॉब्लम है तो जो निरेटिव बनाया जा रहा है वो सूट करता है एक खास पार्टी को तो वो लोग बनाते है उसमें सबसे बड़ अधा रूल पिले करता है थो मेडिया पिले करता है तो थो हमिंस निरेॉटीफ को कि अतमाशा एक चीज़ और यह बताइए मैं आप से चीज़ प्रॉटना चाहता हूां जिस तरिके से आज अगर हम देखेंगे राजिस्थान के अंदर एद के दिन नमास के टाइम पर ही पद्रा हुआ लाकी चार्ज हुए वहां के लोगों के घरों पर बुल्डोजर तक चलाए गए जो लोग नहीं जो लोग शहादत दे रहे उसमें कुछ हिंदू भाई बहन दें तो कह रहे हैं कि क्या कोट के नियमों का इंतिजार ने किया जाएगा किया ही नहीं किया उस दिन जो दिल्ली में जहांगीर पूरी में जब बुल्डोदर चल रहा था तक्रीबन 11 बज़े सुप्रीम कोट से इस्ट्रे आ गया था उस पर रुपने के लिए और दो बज़े तक वहां पर चलत जा रहा है और जिल लोगों ने वोट लिया मुसलमानों का वो खामोश तमाशा है हिन बने हुए हैं अभी उत्तर परदेश के चुनाओं में नब्बे परसर मुसलमानों ने एक तरफ एक पार्टी को वोट किया आपने बहुत अच्छी बात जीते 35 मुसलिम विधायक बने सब गुंगे बनके बैठे रहे मुसलमानों की हमदर्थ पार्टी तो आपने लाम नहीं लेना चाहते हैं मैं आपको बताएता हूं समाजवादी को किया होट तो जैसे अब कहते हैं कि इतिहास रचाद 10 की 10 सीटे जीत के लिए तो क्या आजमगण का कुछ विकास हुआ अभी वी तो रास्ते वही खड़े वाले हैं लोग परेशान हाल है तो अगर आपने इतिहास रचाए तो जंता की वुनियात पर इतिहास रचाए तो जंता की समस्याओं के उपर हौज यह सवाल आपको नहीं लोगों से पूछना चाहिए जो लोग अमेले बने हैं यहां पर और जनता को सोचना चाहिए इस पर ने आप से सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि आप नेशनल टीवी के अंदर भी बैटके इन मुद्दों को आप उठाते रहे हैं अब लड़े दिदार गंज से इसी मुद्दे पर चुनाव लड़े स्वाइब शिक्षा रुजगार विरुजगारी पर चुनाव लड़े कही कोई कंविनल एंगल ने आने दिया हर समाच के लोगों का प्यार मिला महब्बत मिला मगर जो लहर चली सरकार बदलने कि वो रातो पहले की बात है कि रमजान की बात है में रात में खास तब के के लोगों को मुसल्मानों को टार्गिट किया गया मारा भी गया उनको हाथ पैर तोड़े गया मुकदमे 307 के लगा के 10 लोगों तकरीबन जेल भेज दिया गया और विधायक जी के घर से मुश्किल से 1 किलोमेटर का मामला है वोट तो सब को चाहिए मुसल्मानों का मुसल्मानों पर ज्यात्ती होगी जुल्म होगा तो नजर नहीं आएंगे सिटिंग मेले थे मुकदमानी दर्श करा पाए क्रॉस लोग के फिवर में मारे भी गया मुसल्मान मुकदमा भी उन पर वहाज जेल भी मुसल्म कि आप विधायक हो अपने लोगों का मुकंदमा निदेश करा पा रहे हूं पूरी रिपोर्ट सामने है वीडियो स्टेल रहे हैं सोचल मीडिया पर तो गरीब कमजोर लोग थे जिनको मारा गया पीटा गया और तरावी पर के लौट रहे थे और तों के साथ में बत्तमीजी क सकते क्या किया विधायक जी ने जाके तरवान से पूछी अच्छे और बताई कि आजकल शोशल मीडिया पर एक चीज और भी बहुत चरुए कि जिसे अभी आजम खान से मिलने सपा के कुछ नेता गण गए तो आजम खान ने उनको लटा दिया वहीं पर जब अखलेस से दिया ने सवाल किया कि अखलेस यदो जी आजम खान में मिलने से मना कि रहे एक तरफ तो उनके नेता बोलते हैं कि हमें राश्टी अद्धिक्स ने भेजा दूसरी तरफ राश्टी अद्धिक्स करते हैं कि मुझे मालूम नहीं ऐसा कि कुछ बचा नहीं है पर जो था इस स्वेप कर गए 40 साल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया इनके सारे एक सिर्फ बची हुई थी सदर वाली टावा कि वो भी जीद भी भाजपा तो कुछ बचा नहीं समाजवादी में सिर्क मुसलमान बचे था मुसलमान समझदार हो गया देख लिया इसको करके भी तो जब चिर किसी एक मुसलिम दल को स्पेस नहीं दिया ना ही गडबंदन किया ना ही कभी उनके मुद्वक होताया और ना उनको टिकट दिया उनके लोगों टिकट भी काटा लाइन से पूरे परदेश में तो अब उनको समझ में आ रहा है तिले अब यह जान ले कि जिसको भी आगे कु तो ओर रहे हैं उसके पीछे एक रणनीती यह थान की जा रही है कि एक देश, एक समझान, एक कानून यानि जो भी शरही कानून रहालन है उन सारी चीज़ों को खटम कर और सिरीफ एक लो लाया जाए तो कैसे कर लेंगे समझान की ख़लाप हो जाएगा पर आबर टोरी जा कर देश बहुत बुरे वक्त से गुजर रहा है अगर लोग नहीं समझेंगे तो बहुत बुरे हाल हो जाएंगे मुसल्मानों को देखिए कोई फरक नहीं पड़ने लाएं पहले किसी ने मुसल्मानों को बहुत कुछ दिया था नायनों बहुत चिन लिया हैं एक माहूल बनाया जा रहा है हमारे खिलाफ और उस माहूल से डरने और घ्रवराने के ज़रोत नहीं है मस्बूत लोग हैं हम सब्सक्राइब जो लोग इस तरह की बाते कर रहे हैं आप सोची की 800 साल तकरीबर मुसल्मानों नहीं की इस मुल्ग पे जो अखंड भारत की बाद यहां हैं अखंड भारत हम ने बनाया है इंदुस्तान पाकिस्तान बंगला देश अफगानिस्तान पूरा नक्षा उठा कर तक पाकिस्तान को शिकस्त देने में भी जल्मान का भी बहुत बड़ा हाथ तो पता नहीं क्या होता है उस दौर में जो लोग इस तरह की बाते करतें वो अपने गिरबान में भाते करके देखें और जहां तक आप सुचें की 800 साल मुसल्मानों हो मत अगहें चैंगरेजों की तो जो लोग इस तरह की बाते करते हैं वो फिदूल है लोगों को समझने की जरूवत है कि जो लोगों ने 800 साल हुकूमत की अगर चाहते तो हिंदुस्तान में एक मंदिर नहीं बचता नामों निशान मिटा देते इनका मगर हम लोग ऐसा नहीं से जादा मंदिरों का निर्मा कि उनका साथ देगी चुनाओं हम लोग हा रहे हैं हिमत और होसला नहीं हा रहे हैं अच्छा एक आखरी सवाल है कि आप नौजवान भी हैं पड़े लिखे भी हैं यह वादी है तो जिस तरीके का यह माहौल चल तो आप देश की जंता को मेडिया के जरीए उस इंवेश दे जा रहा हूं कि इनके प्रोपेगंडे में ना है जो हमारे नौजवान है वह पढ़ने लिखने में इंट्रेस्ट लें और जो कौम के लोग पढ़ते लिखते हैं एजुकेशन में आगे रहते हैं उनको कोई दुनिया की ताकत रूप नहीं सकती आगे बढ़ने से और जो ध बहुत बरबाद हो जाएगा फिर वो संबले संबलेगा नहीं तब ही वक्त है कि हम लोग सोचें समझें कौन सही लोग है जिनको सियासत में आगे बढ़ने की जरूवत है मजबूत करने की जरूवत है तो ऐसे लोगों के साथ देने की जरूवत है और चुनाओं में आते ज शुक्रिया आपका तो जैसा भी आपने देखा हमारे साथ में नौजवान लीडर यूवा लीडर कह लें पढ़े लिखे समझदार विक्ती घुजेफा आमीर साधी साहब बैठे थे और इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि वक्त और हालात का तकाजा ये है कि हम अफ़ा द्हाओं पर धियान ना दे शिक्षा मेडिकल कारूबार के उपर ध्यान दे आपका बहुत बहुत शुक्रिए हो